हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। UPPSC, UPROARO और यूपी के जितने गवर्नमेंट एग्जाम हैं उन सभी को ध्यान में रखते हुए उत्तरप्रदेश एक समग्र अध्ययन की ये परीक्षावाणी की जो किताब है उसको कवर किया जा रहा है। इसमें अभी तक देखा जाए तो आपके दस चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि आपका स्टार्टिंग का जो पहला चैप्टर है उसको बाद के लिए रखा गया है। उसका रीज़न ये है कि आप जब डिटेल में पढ़ लेते हैं फिर बाद में आप संक्षिप्त में पढ़ते हैं तो आपकी चीज़ें और अच्छे से कवर अप होती हैं और एक माइंड मैप भी बन जाता है कि इसमें इसमें डिटेल में पढ़ा था तो ये के संदर्भ में आता है। तो उसी बेसिस पे इस टारगेट के संदर्भ में इस सीरीज को शुरू किया गया कि आपका पहला चैप्टर जो था वो लास्ट में कवर किया जाएगा और उसके पहले के जितने चैप्टर हैं उनको इसके अंतर्गत कवर करते हैं। इसमें आज का जो हमारा चैप्टर है वह चैप्टर नंबर आता है ग्यारहवां। अभी तक इसके ऑलरेडी देखा जाए तो दस चैप्टर यानी कि वैसे संख्या के आधार पर आपके नौ हुए हैं, तो इस तरीके से आपके कंप्लीट हो गए हैं। तो अभी जो चैप्टर आता है वह आता है उत्तरप्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में, यूपी पर्सनालिटी के संदर्भ में कि यूपी में कौन कौन सी पर्सनालिटी रही हैं, जो चाहे ऐतिहासिक क्षेत्र हो, क्रांतिकारी व्यक्तित्व, मतलब कि प्रत्येक क्षेत्र में कौन से जो व्यक्तित्व रहे हैं वो फेमस रहे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि उत्तरप्रदेश की जो धरा है वह सदैव से ही प्रतिभा संपन्न रही है। विज्ञान, साहित्य, कला, रंगमंच, राजनीति, खेल, सिनेमा आदि की दृष्टि से उत्तरप्रदेश अत्यंत उर्वर भूमि रहा है। प्रदेश से समृद्ध व्यक्तियों ने देश प्रदेश के विकास में अमूल्य योगदान दिया है और विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित प्रमुख व्यक्तियों को परीक्षा उपयोगी सारांश अधोलिखित दिया गया है, जैसे कि ऐतिहासिक व्यक्तित्व, क्रांतिकारी व्यक्तित्व, साहित्यिक या उर्दू और हिंदी वाले व्यक्तित्व जो इतने इस लैंग्वेज के जो प्रमुख रहे हैं उनके बारे में, सिने व्यक्तित्व, फिर आते हैं आपके चित्र एवं नृत्यकार, रंगमंच, संगीत एवं नाट्यकर्मी, खेल व्यक्तित्व और वैज्ञानिक रहे हैं। तो इस तरीके से ये प्रमुख व्यक्तित्व रहे हैं जिनके बारे में आपको एक एक करके पढ़ाते हैं। पहले आते हैं आपके ऐतिहासिक व्यक्तित्व के बारे में, जिसमें सबसे पहले तो बात करते हैं गौतम बुद्ध जी के। गौतम बुद्ध जी के संदर्भ में बात की जाए तो यह बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक यानी कि लुम्बिनी ग्राम यानी कि नेपाल में शाक्य क्षत्रिय कुल में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। छठी शताब्दी में शाक्य गणराज्य की राजधानी कपिलवस्तु थी और गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, जिनके नाम पर ही उत्तरप्रदेश के सिद्धार्थ नगर जिले की स्थापना की गई। सिद्धार्थ की माता का नाम महामाया, पिता का नाम शुद्धोधन, पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्र का नाम राहुल था। इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया और पैंतीस वर्ष की अवस्था में, अवस्था में वैशाख पूर्णिमा को इनको बोध गया से ज्ञान प्राप्त हुआ और ये बुद्ध कहलाए। इन्होंने अपना पहला उपदेश सारनाथ, ऋषिपत्तन या मृगदाव में दिया, जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में कुशीनारा यानी कि कुशीनगर में इनको महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई, तो इनके संदर्भ में आता है। अब बात करते हैं बाणभट्ट के बारे में। बाणभट्ट जो रहे हैं वह हर्षवर्धन के दरबारी करे थे, जिन्होंने हर्षचरित व कादम्बरी नामक ग्रंथों की रचना की और ये दोनों ग्रंथों से हमें तत्कालीन भारतीय साहित्य से इतिहास से संबद्ध जानकारी प्राप्त होती है। अब आते हैं निजामुद्दीन औलिया, जो कि महान चिश्ती सूफी संत निजामुद्दीन औलिया का जन्म बदायूं में पंद्रह बारह सौ अड़तीस ईस्वी में हुआ था। ये सूफी संत जो रहे हैं वह बाबा फरीद के शिष्य थे और तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। निजामुद्दीन औलिया को महबूब ए इलाही यानी कि ईश्वर का प्रिय के नाम से जाना जाता था। जियाउद्दीन बरनी के बारे में बात की जाए तो यह सल्तनत कालीन इतिहासकार जियाउद्दीन बरनी, जो कि बारह सौ पचासी से तेरह सौ अंठावन ईस्वी में बुलंदशहर जिले के बरन के निवासी थे और ये मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक के साथ रहे। इनकी महत्वपूर्ण कृति जो है वह फतवा जहांगीरी सल्तनत कालीन प्रशासन का महत्वपूर्ण ग्रंथ और वर्णीकृत तारीख फिरोज शाही से तत्कालीन सल्तनत इतिहास की जानकारी मिलती है। अमीर खुसरो के बारे में, जिनका जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में उत्तर प्रदेश के वर्तमान कासगंज जिले में पटियाली कस्बे में हुआ था और यह पटियाली पूरे एटा जनपद में अवस्थित था और वह फारसी भाषा में महान कवि और इतिहासकार थे, जिन्होंने हिंदी या हिंदवी में भी रचनाएं की और वह अपने भारतीय तोता यानी कि तोते हिंद कहते थे। एक खड़ी बोली हिंदी का जनक माना जाता है और अमीर खुसरो शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे और वह गयासुद्दीन बलबन के पुत्र मोहम्मद सुल्तान अवध के सूबेदार अमीर अली, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में थे रहे थे। वह संपूर्ण भारत का भ्रमण कर चुके थे और इन्होंने विभिन्न विषयों पर लगभग सौ पुस्तकें लिखी और बाईस फारसी भाषा की और कुछ फुटकर रचनाएं आज भी प्राप्त हैं। खुसरो की प्रसिद्ध रचनाएं तत्कालीन इतिहास का महत्वपूर्ण स्रोत हैं, जिसके अंतर्गत प्रमुख रचनाएं आती हैं नूह, सिफेहर, किरान उस्सादीन, मिफ्ताह उल फुतूह, आसरा, तुगलकनामा, खजाइन उल फुतूह, खालिक बारी आदि आते हैं। टोडरमल के बारे में किनका जन्म सीतापुर जिले के लहरपुर गांव में हुआ था और ये पहले शेरशाह सूरी की सेवा में थे और बाद में मुगलों की सेवा में आ गए। अकबर के समय इन्हें दीवान का पद दिया गया और इन्होंने दहसाला बंदोबस्त व्यवस्था यानी कि भू व्यवस्था को नवीन स्वरूप प्रदान किया। एक योग्य वित्त मंत्री के साथ साथ कुशल सैन्य संचालक भी थे। अबुल फजल के बारे में, जिनका जन्म पंद्रह सौ पचास ईस्वी में आगरा में हुआ। ये संख्य शेख मुबारक के पुत्र और शेख फैजी के छोटे भाई थे और इनकी योग्यता के कारण ही अकबर ने अपना सलाहकार बनाया था और इन्होंने अकबर के दक्षिण अभियान का नेतृत्व किया और वे तुर्की, फारसी, संस्कृत, अरबी, हिंदी के विद्वान थे। उनके दो रचनाएं जिसमें अकबरनामा, आईन अकबरी तत्कालीन इतिहास के मुख्य स्रोत हैं, जिसमें सोलह सौ दो ईस्वी में दक्षिण अभियान में वापसी के समय मार्ग में बुलेट सिंह बुंदेला ने जहांगीर के कहने पर इन्हें की हत्या कर दी थी। बीरबल के बारे में, बीरबल जिनका जन्म जालौन के कालपी नामक गांव में उन पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनका मूल नाम महेश दास और अकबर ने अपने दरबार में नौ रत्नों में उन्हें सम्मिलित किया था और अकबर को दीन इलाही स्वीकार करने वाले ये प्रथम व्यक्ति थे। कतिपय इतिहासकारों के अनुसार अकबर ने इन्हें कविराज की उपाधि दी थी। पंद्रह सौ छियासी में यूसुफजइयों के विरुद्ध अभियान में मारे गए थे। फिर आते हैं शेख फैजी, जिनका जन्म पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में आगरा में हुआ था। वह अकबर कालीन प्रसिद्ध विद्वान शेख मुबारक का पुत्र था और अकबर शेख फैजी की प्रतिमा पर मुग्ध था और यह एक श्रेष्ठ कवि व विद्वान था, जिन्होंने भास्कराचार्य विरचित गणित की पुस्तक लीलावती का फारसी भाषा में अनुवाद किया और पंद्रह सौ पंचानवे में इसकी मृत्यु हो गई। सर सैयद अहमद खां के बारे में, जिनका जन्म 17 अक्टूबर 1817 को हुआ और दिल्ली में हुआ, वह आधुनिक शिक्षा के प्रबल समर्थक और सर सैयद अहमद खां अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम के दौरान न्यायिक पद पर आसीन थे और भारत के प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन में असबाक ए बगावत ए हिंद नामक पुस्तक की रचना की हुई थी। अठारह सौ छिहत्तर में सेवानिवृत्त होने के पश्चात उन्होंने मुसलमानों में सामाजिक सुधार व शिक्षा प्रसार हेतु अठारह सौ सतहत्तर में मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल स्कूल की स्थापना की, जो कालांतर यानी कि 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। इन्होंने मुसलमानों की स्थिति सुधारने के लिए अलीगढ़ आंदोलन चलाया था और अठारह सौ अंठानवे में उनकी मृत्यु हो गई। इनके संदर्भ में आता है। अब आता है नेक्स्ट नेक्स्ट के बारे में बात करें तो प्रमुख क्रांतिकारी या स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में कि स्वतंत्रता आंदोलन में उत्तर प्रदेश की केंद्रीय भूमिका रही और यहाँ वे सक्रिय रहे। क्रांतिकारी या स्वतंत्रता सेनानी इस प्रकार हैं, जैसे ना, नाना साहेब, प्रिंस बिरगिज कादिर, राणा बेनी माधव सिंह, अजीमुल्लाह खां, ब्रिगेडियर ज्वाला प्रसाद, राजा जयलाल सिंह, अजीनन बाई, जीनत महल, बेगम हजरत महल, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, मंगल पांडे, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु सुखदेव, रोशन सिंह, राजेंद्र नाथ लाहिड़ी, अशफाक उल्ला खां, चित्तू पांडे, योगेश चंद्र चटर्जी, रामकृष्ण खत्री, कैप्टन राम सिंह, मोनी सील, रामप्रसाद बिस्मिल, महावीर प्रसाद, यतीन्द्र नाथ दास, भगवती चरण बोहरा, गणेश शंकर विद्यार्थी, डॉक्टर जयदेव कपूर, उदादेव, झलकारी बाई, पंडित परमानंद, दुर्गा भाभी, कैप्टन लक्ष्मी सहगल, शाहनवाज खान, विजय लक्ष्मी पंडित, पंडित किशोरी लाल, मास्टर ज्ञाज्ञा राम, अजय कुमार घोष, शिव वर्मा, रफी अहमद किदवई, विशंबर दयाल त्रिपाठी, राम भक्त सिंह, पुरुषोत्तम दास टंडन, जयप्रकाश नारायण, मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, महावीर त्यागी, गोविंद वल्लभ पंत, मोतीलाल नेहरू, राम मनोहर लोहिया, लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू आदि इनमें से प्रमुख क्रांतिकारियों का परीक्षा उपयोगी संक्षिप्त परिचय देखेंगे। तो ये आपके प्रमुख क्रांतिकारी रहे हैं। अब एक एक करके जो आपके परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है तो उन सब के बारे में पढ़ते हैं। पहले नंबर पर आती हैं आपकी रानी लक्ष्मीबाई, जो कि महान वीरांगना लक्ष्मीबाई का जन्म वाराणसी में हुआ। उनके बचपन का नाम मनु व मणिकर्णिका था। वह पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब मोरोपंत की पुत्री थी। इनका पालन पोषण अंग्रेजों के पेंशनर पेशवा बाजीराव की सेकंड की देखरेख में बिठुर कानपुर में हुआ। बाजीराव उन्हें छबीली कहते थे। पेशवा से ही उन्होंने घुड़सवारी और तलवारबाजी सीखी थी और उनका विवाह झांसी के महाराज गंगाधर राव से हुआ और उनका नाम मनु से रानी लक्ष्मीबाई हो गया और जल्द ही वह विधवा हो गई और गंगाधर राव की मृत्यु के बाद गवर्नर जनरल डलहौजी ने हड़प नीति द्वारा झांसी राज्य को 7 मार्च अठारह सौ चौवन ईस्वी को अंग्रेजी साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। महारानी लक्ष्मीबाई ने अपने दत्तक पुत्र दामोदर राव को उत्तराधिकार स्वीकार कराने की कंपनी सरकार से प्रयास किया, परंतु असफल रही। अतः उन्होंने अंग्रेजों में असंतुष्ट होकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों को भयंकर टक्कर दी और 18 जून अठारह सौ अंठावन को अंग्रेजी सेना से लड़ते हुए इस वीरांगना ने वीरगति प्राप्त की। इनके संदर्भ में आता है। अब आता है अजीनन बेगम के बारे में, जिनका जन्म लखनऊ में हुआ था, लेकिन परिस्थितिवश ये कानपुर में जाकर तवायफ का काम करने लगी थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में उन्होंने नाना साहब के आह्वान पर अंग्रेजों से टक्कर लेने के लिए महिलाओं को संगठित किया और शीघ्र ही महिला सशस्त्र दल की नेता बन गई। इनको जब गिरफ्तार करके अंग्रेज कमांडर हेनरी हैवलॉक के समक्ष लाया गया तो क्रांतिकारी अजीमुल्ला खां का पता बताने की शर्त पर इन्हें माफी देने का वादा किया गया, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से स्पष्ट इनकार कर दिया, जिसके फलस्वरूप उन्हें गोली से उड़ा दिया गया। इसके अंतर्गत आता है। अब आती है बेगम हजरत महल, जो कि अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह को बंदी बनाकर कोलकाता में रहने के कारण उनकी महारानी बेगम हजरत महल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह में अपने नाबालिग पुत्र बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित कर लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व किया और अंग्रेजों को बाहर कर दिया और सितंबर अठारह सौ अंठावन में अंग्रेजों ने लखनऊ पर पुनः अधिकार कर लिया, लेकिन बेगम हजरत महल ने नेपाल के राजा जंग बहादुर के यहाँ शरण ली और अठारह सौ उन्यासी में उनकी मृत्यु हो गई। नाना साहब, जो कि अठारह सौ चौबीस ईस्वी में कानपुर उत्तर प्रदेश में जन्मे, नाना साहब का प्रारंभिक नाम गोविंद था, लेकिन वे अपने परिवार में दो दो पंथ के नाम से चर्चित थे और उनका पालन पोषण अंतिम मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय ने अपने दत्तक पुत्र के रूप में बिठूर में किया था और ये उन्हें प्यार से नाना कहते थे। और अंग्रेजों द्वारा पेशवा पद समाप्त किए जाने पर अन्य कई कारणों से असंतुष्ट नाना ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों का कानपुर में नेतृत्व किया था और अंग्रेजों ने इन्हें पकड़ने के लिए एक लाख रुपए का इनाम रखा था और अंततः वे नेपाल के जंगलों में चले गए और सितंबर अठारह सौ उनसठ में उनकी मृत्यु हो गई। तात्या टोपे के बारे में, जो कि जिनका नाम रामचंद्र पांडुराम रंग था, जो कि लक्ष्मीबाई के साथ इनका भी पालन पोषण बिठुर में पेशवा बाजीराव द्वितीय की देखरेख में हुआ। पेशवा ने ही इनको तात्या टोपे नाम दिया और ये नाना साहब की फौज में सेनापति थे और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिठुर, झांसी, कालपी आदि स्थानों पर अनेक अद्वितीय साहस वीरता से इन्होंने अंग्रेजों को भयभीत कर दिया और नरवर के मारवाड़ राजा मान सिंह के द्वारा धोखा देने के कारण इन्हें सात अप्रैल अठारह सौ उनसठ को गिरफ्तार कर लिया गया और अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी पर चढ़ा दिया गया। इनके अंतर्गत आता है। अब आता है पंडित मदन मोहन मालवीय जी के बारे में, जिनका जन्म प्रयागराज में 25 दिसंबर अठारह सौ इकसठ को हुआ। उन्नीस सौ दो ईस्वी में वे संयुक्त प्रांत की विधान परिषद तथा उन्नीस सौ नौ में से उन्नीस सौ बीस तक केंद्रीय विधानसभा के सदस्य थे और उन्होंने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और फरवरी उन्नीस सौ पंद्रह में उन्होंने इलाहाबाद में अखिल भारतीय सेवा समिति तथा मार्च उन्नीस सौ बत्तीस में वाराणसी में अखिल भारतीय स्वदेशी संघ की स्थापना की। साप्ताहिक समाचार पत्र हिंदुस्तान के संपादन के साथ ही अभ्युदय साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया और देशभक्ति को धर्म का एक अंग मानते थे और तथा भारत के पिछड़ेपन का कारण भारतीयों को निरक्षरता को मानते थे। उन्होंने भारतीयों की शिक्षा की ओर विशेष ध्यान दिया और इसी उद्देश्य से उन्होंने उन्नीस सौ सोलह में बनारस में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की और पंडित मालवीय ने इसका शिलान्यास तत्कालीन वायसराय लॉर्ड हार्डिंग से चार फरवरी उन्नीस सौ सोलह को बसंत पंचमी के दिन करवाया था और उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को इनकी मृत्यु हो गई और मरणोपरांत दिसंबर दो हज़ार चौदह में देश के सर्वोच्च भारत सम्मान भारत रत्न से इन्हें नवाजा गया। मोतीलाल नेहरू के बारे में, जिनका नाम प्रयागराज में, जिनका जन्म अठारह सौ इकसठ में हुआ। इनकी गणना भारत के प्रतिभाशाली वकीलों से की जाती है और असहयोग आंदोलन के अंतर्गत इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इन्होंने 1919 के अमृतसर वास उन्नीस अगस्त अट्ठाईस के कलकत्ता के कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्षता की थी और गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने पर उन्हें सी आर दास के साथ मिलकर 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया था और 1931 में इनका निधन हो गया। मृत्यु से पूर्व उन्होंने कहा था कि मैं स्वाधीन भारत में मरना चाहता था, परंतु मेरी इच्छा पूर्ण ना हो सकी। रामप्रसाद बिस्मिल के बारे में, जिनका जन्म शाहजहांपुर में अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ, ये महान क्रांतिकारी और चंद्रशेखर आजाद के सहयोगी थे। काकोरी केस में 1927 में गोरखपुर में इन्हें फांसी दी गई और सरफरोशी की तमन्ना संलग्न जो स्लोगन है इन्हें वो लोकप्रिय हुआ। अशफाक उल्ला खां के बारे में, जो कि उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर जनपद में उन्नीस सौ ईस्वी में जन्मे अशफाक उल्ला खां क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक सदस्य थे। काकोरी ट्रेन केस में गिरफ्तार अशफाक उल्ला खां को 19 दिसंबर 1927 को फैजाबाद जेल में फांसी दे दी गई थी। अब आते हैं भगवती चरण बोहरा के बारे में कि ये आगरा में जन्मे प्रसिद्ध क्रांतिकारी थे, जिनके पत्नी दुर्गा क्रांतिकारियों और दुर्गा भाभी के नाम से विख्यात थी और एच एस आर ए के सक्रिय सदस्य काकोरी केस, लाहौर षड्यंत्र केस, सांडर्स हत्याकांड में सम्मिलित भगवती चरण बोहरा ने प्रसिद्ध पुस्तक फिलोसफी ऑफ बम की रचना की और इनकी मृत्यु 1930 में एक बम परीक्षण के दौरान हो गई थी। चंद्रशेखर आजाद के बारे में, जिनका जन्म 23 जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले के भवरा गांव में हुआ, लेकिन ये बदरपुर, बदरकापुर और उन्नाव के मूल निवासी थे। इनके पिता का नाम सीताराम तिवारी था और काशी में संस्कृत का अध्ययन करने के दौरान ही इनकी मात्र चौदह वर्ष की आयु में ही इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने शुरू कर दिया और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन नाम से अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांतिकारियों का एक संगठन बनाया और इसी के संगठन में राजेंद्र लाहिड़ी, रामप्रसाद बिस्मिल, सचिंद्र सान्याल, योगेश चंद्र चटर्जी जैसे क्रांतिकारी सम्मिलित थे। संगठन को धन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए अगस्त 1925 में काकोरी में सरकारी खजाना लूटा गया और 27 फरवरी 1931 को प्रयागराज के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस से घिर जाने के बाद ही स्वयं को गोली मार ली और शहीद हो गए। मंगल पांडे के बारे में कि बैरकपुर यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित चौंतीसवीं देसी पलटन के सिपाही थे और चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग पर इन्होंने सार्जेंट मेजर ह्यूसन को गोली मार दी थी और अप्रैल अठा अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी प्रथम शहीद थे। चित्तू पांडे जो कि बलिया के इस स्थानीय कांग्रेसी नेता ने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 10 अगस्त 1942 को बलिया में स्थापित अस्थायी सरकार का नेतृत्व किया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को प्रयागराज में इनका जन्म हुआ और इन्होंने इंग्लैंड से बीए तथा कानून एवं की परीक्षा उत्तीर्ण की। 1912 में भारत वापस आकर प्रयागराज में वकालत प्रारंभ की और वह इसी समय उन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन में सम्मिलित होना प्रारंभ कर दिया और 1916 में इनका विवाह कमला नेहरू से हुआ। वह उसी वर्ष महात्मा गांधी के संपर्क में आए। 1923 ईस्वी में इन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का महासचिव बनाया गया था। 1927 ईस्वी में इन्होंने रूस की यात्रा की, जिससे इनके समाजवादी विचारों में दृढ़ता आई और 1928 ईस्वी में लखनऊ में साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान ये लाठियों से घायल हुए और उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में इन्हें कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया और इन्होंने घोषणा की कि हमारा लक्ष्य स्वाधीनता है। इन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन में और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया और जेल गए। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इन्होंने भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया और भारत के स्वतंत्र होने पर इन्हें प्रथम प्रधानमंत्री बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और इस पद पर वे मृत्यु पर्यंत बने रहे, यानी कि कार्यरत रहे। लाल बहादुर शास्त्री के बारे में, जिनका जन्म 2 अक्टूबर 1904 को चंदौली जिले में मुगलसराय में हुआ था। महात्मा गांधी से प्रभावित होकर ये 1921 में राष्ट्रीय आंदोलन में कूद पड़े और कई बार जेल गए और उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में ये कांग्रेस के महामंत्री थे। उनके उपरांत इन्होंने अनेक पदों पर कार्य किया। पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ को ये भारत के प्रधानमंत्री बने और उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध में विजय प्राप्त करने का श्रेय दिया जाता है और 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को ताशकंद यानी कि उज्बेकिस्तान में इनकी मृत्यु हो गई और इन्होंने ही जय जवान जय किसान का नारा दिया था। अब बात करते हैं साहित्यिक व्यक्तित्व के बारे में जो कि हिंदी में रहे हैं, जो साहित्य, साहित्यकार, आध्यात्मिक रचनाओं की दृष्टि से उत्तर प्रदेश देश का केंद्र बिंदु रहा है और हिंदी भाषा तथा साहित्य के विकास में प्रदेश के कवियों, लेखकों, विद्वानों में अविस्मरणीय योगदान दिया है। खड़ी बोली, ब्रज, अवधी, भोजपुरी सम्मिलित रूप से हिंदी उत्तर प्रदेश के पचासी प्रतिशत लोगों की मातृभाषा है और संविधान सभा में चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को देश एवं उत्तर प्रदेश राजभाषा के रूप में हिंदी को प्रतिष्ठित किया और प्रदेश के आगरा, मेरठ, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी नगर हिंदी साहित्य के प्रकाशन में प्रमुख केंद्र रहे और उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध कवि सुमित्रा नंदन पंत को उन्नीस सौ अड़सठ में हिंदी भाषा के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी कृति चिदम्बरा को प्रदान किया गया। इसके उपरांत उन्नीस सौ बयासी को यामा कृति के लिए महादेवी वर्मा को उक्त पुरस्कार से विभूषित किया गया और हिंदी साहित्य को नवीन आयाम प्रदान करने वाले परीक्षापयोगी विभूतियों का सार संकलन निम्न प्रकार है, जिसमें कबीर, सूर, तुलसी, रविदास, पद्माकर, जायसी, रहीम, बिहारी, रसखान, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, राजश्री प्रसाद सितोर हिंदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, बाबू श्याम सुंदर दास, मुंशी प्रेमचंद, पुरुषोत्तम दास टंडन, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरि ओध इनके अंतर्गत आते हैं। और आते हैं इनमें जैसे रामचंद्र शुक्ल, जगन्नाथ दास रत्नाकर, मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, संपूर्णानंद, सोहनलाल द्विवेदी, शिव पूजन सहाय, परशुराम चतुर्द्विवेदी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, पांडे बेचन शर्मा और जिन्हें युग्र के नाम से भी उपाधि दी गई। प्रताप नारायण मिश्र, पंडित राहुल सांकृत्यायन, एस पाल आपके याद फिर आते हैं नंद दुलारी वाजपेयी, महादेवी वर्मा, आज्ञेय, सुमित्रा नंदन पंत, अमृत लाल नागर, वृंदावन लाल वर्मा, भगवती चरण वर्मा, बनारसी दास चतुर्वेदी, डॉक्टर राम कुमार वर्मा, अमृत राय, त्रिलोचन नामवर, हरिवंश राय बच्चन, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती, भवानी प्रसाद मिश्र, विष्णु प्रभाकर, कुंवर नारायण, कमलेश्वर लक्ष्मीकांत वर्मा, रविंद्र कालिया, भारत भूषण मार्कंडेय, अमरकांत, डॉक्टर जगदीश गुप्त, केदारनाथ अग्रवाल, राजेंद्र यादव, रघुवीर सहाय, डॉक्टर परमानंद श्रीवास्तव, मुद्रा राक्षस, शमशीर बहादुर सिंह, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, दुष्यंत केदारनाथ सिंह, जिनेन्द्र कुमार, बाबू गुलाब राय, सुभद्रा कुमारी चौहान, कुबेर नाथ राय, डॉक्टर नागेंद्र माता प्रसाद, दूधनाथ सिंह, कामतानाथ काशी नाथ सिंह, विवेकी राय, कन्हैया लाल नंदन, रामदरस मिश्र, विद्या निवास मिश्र, गिरिराज किशोर, गोरख पांडे, ठाकुर प्रसाद सिंह, राजेश वर्मा, डॉक्टर रामविलास वर्मा, मैत्रेयी पुष्पा, ज्ञानेंद्रपति, नरेश सक्सेना, बचनेश त्रिपाठी, इंदु जैन, के पी सक्सेना आदि प्रदेश के प्रमुख हिंदी साहित्यकार रहे। इनमें से कुछ साहित्यकारों का संक्षिप्त परिचय इसमें देखते हैं। जैसे कि पहले नंबर पर आते हैं कबीरदास, जो कि जिनका जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में वाराणसी में हुआ। इनका पालन पोषण जो है वह निसंतान जुलाहा दंपति नीरू और नीमा ने किया। इनके गुरु रामानंद थे और ये विद्यालयी शिक्षा बिल्कुल नहीं मिल पाई, लेकिन देश, काल और परिस्थितियों की गहरी समझ थी। अपनी रचनाओं के माध्यम से इन्होंने सामाजिक कुरीतियों पर गहरा प्रहार किया। साखी शब्द रमैनी शीर्षक वाली इनकी रचनाएं बीजक में संग्रहित हैं और पंद्रह सौ अठारह ईस्वी मगहर में इन्होंने शरीर का त्याग कर दिया। सूरदास के बारे में कि जिनका जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में ब्राह्मण कुल के मथुरा के पास आ, सी ही तो कुछ विद्वानों के अनुसार रूनकता नामक स्थान पर हुआ था। इनके गुरु वल्लभाचार्य थे और इनका निबंधन जो था वह पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ। सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो कि ब्रज भाषा में है। तुलसीदास जी के बारे में जिनका जन्म पंद्रह सौ नवासी में जो कि पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में चित्रकूट के राजापुर ग्राम में हुआ था। इनकी माता का नाम हुलसी, पिता का नाम आत्माराम दुबे था और इनके बचपन का नाम राम बोला था। नरहरिदास इनके गुरु थे और संवत सोलह सौ अस्सी ईस्वी जो कि सोलह सौ तेईस ईस्वी में इन्होंने संसार को छोड़ा था और इनके वाल्मीकि का अवतार माना जाता है और इन्होंने लगभग बाईस ग्रंथों की रचना की, जिसमें रामचरितमानस अवधि में दोहावली, ब्रजभाषा में गीतावली, ब्रजभाषा में कवितावली, ब्रजभाषा में राम सतसई आपकी अवधि में कवित्त रामायण, रामलला नहचू, विनय पत्रिका ब्रजभाषा में और इनकी प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं। रैदास के बारे में जिनका जन्म वाराणसी के सीर गोवर्धन में तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था। ये रामानंद के बारह शिष्यों में से एक थे और निर्गुण ब्रह्म के उपासक इस संत ने हिंदू व मुस्लिम में कोई भेद नहीं माना। इन्होंने रैदास निसी संप्रदाय की स्थापना की और इन्होंने बानी नाम से कुछ छंदों की रचना भी की थी। अन्य प्रमुख साहित्यकार एवं उनकी रचनाओं के बारे में बात की जाए तो इसमें जगनिक जो कि आला चरित आलाखंड में है, महाकवि भूषण कानपुर में, शिवराज भूषण और बिशिवा बावनी छत्रसाल दशक में, जगन्नाथ दास रत्नाकर वाराणसी में जिसमें हिंडोला कलकासी है, उद्धव शतक, गंदा गंगावतरण विष्णु लहरी है, मुंशी इंसा अल्लाह खां जो कि रानी केतकी की कहानी, लल्लू लाल आगरा में प्रेम सागर सिंहासन बत्तीसी बेताल पच्चीसी है, मुंशी प्रेमचंद धनपत राय वाराणसी में गबन गोदान सेवा सदन रंगभूमि कर्मभूमि वरदान हंस का संपादन तथा कहानियों में नमक का दरोगा, शतरंज के खिलाड़ी, पंच परमेश्वर, ईदगाह बड़े भाई साहब का और कफन आते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र वाराणसी में सत्य हरिश्चंद्र, कश्मीर कुसुम, बादशाह दर्पण, भारत दुर्दशा, चंद्रावली नाटिका, मुद्रा राक्षा अनुदित ग्रंथ, हमीर हट, प्रेम तरंग आते हैं। सुमित्रानंदन पंथ में जिसमें कर्मभूमि प्रयागराज आपकी और प्रतापगढ़ है, जिसमें वीणा ग्रंथि युगांत चिदम्बरा, ज्योत्सना उत्तरा हार अतिमा, युगपथ गुंजन पल्लव ग्राम्या, ये सुमित्रानंदन पंथ की प्रमुख रचनाएं। पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जिनका जन्म तो पश्चिम बंगाल में हुआ था, मतलब बंगाल में हुआ था, कर्मभूमि प्रयागराज रही है, जिसमें तुलसीदास, अनामिका, परिमल, अप्सरा, प्रभावती, चतुरी, चमार, समन्वय, मतवरा और माधुरी पत्रों के संपादक रहे। महादेवी वर्मा जो इनका जन्म जो था वह फर्रुखाबाद में हुआ था और इनका कर्म जो भूमि थी वह प्रयागराज थी, जिसमें निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, यामा, छड़दा, इस स्मृति की रेखाएं, मेरा परिवार इनकी प्रमुख रचनाएं। शंकर प्रसाद जो कि वाराणसी के हैं, जिनमें कामायनी, कंकाली, इरावती, तितली, ध्रुव स्वामिनी आदि इनकी प्रमुख रचनाएं। फिर आते हैं आपके डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन, जिनका जन्म प्रतापगढ़ में और इनकी कर्म भूमि जो थी वह प्रयागराज थी, जिनकी रचनाएं हैं मधुशाला, मधुबाला, निशा निमंत्रण, तेरा हार, मधुकलश, मधुयामिनी, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण, फिर दस द्वार से सोपान तक, बसेरे से दूर इनकी प्रमुख रचनाएं। पंडित प्रताप नारायण सिंह जो कि कानपुर के हैं, जिसमें फुटकर निबंध, हटी हमीर, कली कौतुक रूपक रहे। पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी जो कि रायबरेली के रहे हैं, इनको सरस्वती का संपादन, काव्य मंजूषा, नाट्यशास्त्र, हिंदी भाषा की उत्पत्ति और जल चिकित्सा इनके अंतर्गत आता है। अब आते हैं पंडित अयोध्या प्रसाद हरिओध जो कि आजमगढ़ के रहे हैं, उन्होंने चोखे चौपदी, पद्म प्रसून, प्रियवाद प्रवास, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, वैदेही वनवास, पारिजात इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। मैथिली शरण गुप्त जो कि झांसी के रहे हैं, जिन्होंने साकेत, यशोधरा, जयद्रथवध, भारत भारती द्वापर इनकी प्रमुख रचनाएं। मलिक मोहम्मद जायसी जिनकी जो जायस अमेठी के हैं और इनकी रचनाओं में पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम है। कन्हैयालाल मिश्र जो कि प्रभाकर सहारनपुर के हैं, जिनमें जिंदगी मुस्काई, माटी हो गई सोना, आकाश के तारे, दीप जले शंख बजे, भूले बिसरे चेहरे आते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो कि बस्ती के हैं, जिनमें हिंदी साहित्य का इतिहास, त्रिवेणी चिंतामणि है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जो कि बलिया के हैं, उन्होंने विचार और वितर्क, सूर्य साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका, बाणभट्ट की आत्मकथा, मेरा बचपन, इनके कबीर इनकी प्रमुख रचना है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन जो कि आगे कुशीनगर के हैं, जिन्होंने त्रिपथगा इनकी रचना है। कोठरी की बात, शेखर ये जीवनी, लिखी कागज कोरे, त्रिशंकु, उत्तर प्रियदर्शी इनकी प्रमुख रचना है। वृंदावन लाल वर्मा झांसी की हैं, जिनकी रचनाएं मृगनयनी, झांसी की रानी है। बाबू श्याम सुंदर दास जो कि वाराणसी के हैं, इन्होंने साहित्य लोचन, भाषा विज्ञान, भाषा रहस्य, मेरी आत्मकहानी, हिंदी भाषा और साहित्य इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। फिर आते हैं डॉक्टर संपूर्णानंद वाराणसी जो कि अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान चीन की राज्य क्रांति, भारत के देसी राज, सम्राट हर्षवर्धन, महात्मा गांधी, आर्यों का आदि देश, समाजवाद, इनकी प्रमुख रचनाएं। राहुल सांकृत्यायन जो कि आजमगढ़ के हैं, जिनकी रचनाएं सह सेनापति, वोल्गा से गंगा, कार्ल मार्क्स, महामानव बुद्ध, मेरी जीवन ग्रंथ यात्रा, दर्शन दिग्दर्शन, विश्व की रूपरेखा इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। देवकी नंदन खत्री जो कि चंद्रकांता उपन्यास की इनका प्रमुख रचना है। जैनेन्द्र कुमार जो कि अलीगढ़ के हैं, जिन्होंने पूर्वोदय, साहित्य संचय इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और भी आती हैं जैसे कि आपकी नागे डॉक्टर नागेंद्र जो कि आपके अलीगढ़ के हैं, जिनमें हिंदी साहित्य का इतिहास का संपादन, वनमाला, मेरा व्यवसाय और साहित्य विचार और विवेचन, साकेत एक अध्ययन है। धर्मवीर भारती जो कि प्रयागराज के हैं, जिन्हें गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, अंधा युग कहा जाता है। डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र जो कि गोरखपुर के हैं, जिनमें चितवन की छाय, साहित्य की चेतना, रीति विज्ञान, तुम चंदन हम पानी है। विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जो कि कुशीनगर के हैं, जिसमें एक नाव की यात्री, आखर अनंत, अस्थि और भवती, आत्मकथा, अंतहीन आकाश, दस्तावेज पत्रिका रही हैं। गोपाल दास नीरज जो कि इटावा के रहे हैं, जिसमें अंतर्ध्वनि, विभावरी, कारवा गुजर गया, फिर दीप जलेगा, प्राण गीत, आसावरी रहे हैं। डॉक्टर रामदरस मिश्र जो कि गोरखपुर के हैं, जिनमें जल टूटता हुआ, अपने लोग, सहचर हैं समय, आत्मकथा और दूसरा घर, रात का सफर, खाली घर, बबूल और कैक्टस रहे हैं। काशी नाथ से हैं जो कि चंदौली की हैं, जिनमें रेहन पर रघु, काशी काशी, अच्छे दिन पाए पाछे गए, घर का जोगी जोगड़ा, आदमी नामा, महुआ चरित, अपना मोर्चा इनकी रही हैं। केदारनाथ सिंह जो कि बलिया के हैं, जिनमें अकाल में सारस, बाघ, जमीन पक रही है, यहाँ से देखो इनकी ये प्रमुख रचनाएं हैं। फिर आते हैं ममता कालिया जिनकी वृंदावन मथुरा इनका प्रमुख स्थान है। इनकी जो रचनाएं वह आती है दुखम सुखम, बेघर, दरक नरक दर्द नरक और कितने शहरों में कितनी बार, कल्चर वल्चर। श्री लाल शुक्ल जो कि लखनऊ के हैं, जिनमें राग दरबारी व्यंग्यात्मक उपन्यास इनका प्रमुख रहा है। अब आते हैं चर्चित साहित्यकार के बारे में कि उत्तर प्रदेश के चर्चित साहित्यकार एवं उनकी सुप्रसिद्ध रचनाओं में आती हैं संजीव जो कि धार उपन्यास में है, शैलेश मटियानी मुठभेड़ उपन्यास, विभूति नारायण राय कर्फ्यू उपन्यास, कमलाकांत द्विवेदी पातीघर उपन्यास रही है, नीलकांत बंधुआ मजदूर रामदास, मैत्री पुष्पा, इदन्नम, शिव विश्वनाथ त्रिपाठी, कुछ कहानियाँ कुछ विचार, देश के इस दौर में, व्योमेश ब्योमकेश दरवेश, नंगा तलाई गांव, नासरा शर्मा पारिजात उपन्यास, डॉक्टर पंडित नरेंद्र शर्मा प्यासा निर्झर इनकी प्रमुख रचनाएं रही। अब आते हैं प्रमुख साहित्यिक व्यक्तित्व, जिसमें सबसे पहले उर्दू के व्यक्तित्व के बारे में जानते हैं। उर्दू भाषा के साहित्य सृजन में अवध के जो नवाबों ने लेखकों, गायकों, शायरों, गजलकारों तथा मुशायरों के लिए खूब प्रोत्साहित किया। स्वतंत्रता के बाद कालखंड में भी उर्दू साहित्य सृजन में उत्तर प्रदेश का वर्चस्व था और रघुपति सहाय उर्फ फिराक गोरखपुरी ने खूब प्रसिद्धि प्राप्त की और उनकी कृति जो रही है वह आती है गुले नगमा को उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया और ज्ञानपीठ से सम्मानित यह उर्दू की प्रथम रचना की थी और यह प्रसिद्ध उर्दू शायर अमीर खुसरो ने खड़ी बोली हिंदी के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और उर्दू साहित्य की उत्तर प्रदेश से समृद्ध विभूतियाँ निम्न प्रकार से हैं। जैसे कि पहले नंबर पर तो आते हैं आपके अमीर खुसरो जो कि कासगंज के हैं, फिर आते हैं मिर्जा गालिब जो आगरा के, मजाज लखनवी, करतुन हैदर, इस्मत चुगतई, सहरयार अहमद जमाल पासा, अली सरदार जाफरी, ज्ञानचंद्र जैन, आनंद नारायण मुल्ला, हसरत मोहानी, कृष्ण बिहारी नूर, रामलाल आरजू लखनवी, वसीर बद्र, डॉक्टर रफ़ीक हुसैन, नजीर अकबराबादी आगरा, चकबस्त लखनऊ, सफ़ी लखनऊ, अजीज लखनऊ, असगर गोंडवी गोंडा, अकबर इलाहाबादी, शकील बदायूं, जोश मलिहाबादी, जिगर मुरादाबादी, फानी बदायूं, दुष्यंत कुमार बिजनौर, फिराक गोरखपुरी, रघुपति सहाय, सिराज लखनवी, मुनव्वर राणा रायबरेली, रियाज खैराबादी, मुजतर खैराबादी, कैफी आजमी आजमगढ़ और मजनू गोरखपुरी, मजरूल सुल्तानपुरी आदि इसके अंतर्गत आती हैं। अब प्रमुख सिने व्यक्तित्व के बारे में बात करें तो सिनेमा के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश से जुड़े व्यक्तियों ने अपार सफलता प्राप्त की। भारत में सिनेमा के प्रारंभिक दौर से लेकर आज तक गायन, निर्देशन, पटकथा, लेखन, संवाद, अभिनय, नृत्य तथा अन्य क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश के कलाकार अग्रणी रहे हैं और उत्तर प्रदेश के प्रमुख प्रसिद्ध व्यक्तित्व आते हैं जैसे कि अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन, नौशाद मोहम्मद अली, निर्देशक नीरज अंजान, इंदीवर, शैलेंद्र मजरूह उलसान सुल्तानपुरी, डॉक्टर राही मासूम रजा, माया गोविंद, गौहर कानपुरी, नसीरुद्दीन शाह, के एल सहगल, नरगिस तलत महमूद, अनूप जलोटा, अन्नू कपूर, लीला मिश्रा, कमाल अमरोही, नासिर हुसैन, भारत भूषण, जद्दन बाई, रविंद्र जैन, शबाना आजमी, राज बब्बर, जावेद अख्तर, रेहाना, राजपाल यादव, आमिर खान, अरुण गोविल, प्रकाश मेहरा, राणू राजू श्रीवास्तव आदि रहे हैं। तो इनके अंतर्गत आते हैं। और भी अन्य के बारे में देखा जाए जो आते हैं आपके प्रमुख चित्रकार के बारे में, प्रमुख चित्रकारों के संदर्भ में बात की जाए तो उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए चित्रकार में आते हैं पहले नंबर पर R S Bisht, Nityanand Mahapatra, B N Arya, S G Shrikhande, K B Jena, Jai Krishna Agarwal. फिर इसके बाद आते हैं Asad Ali, A P Gajjar, S Azmat Shah, R S Dhir, Sanat Kumar Chatterjee, Satish Chandra, Dilip Das Gupta, Shridhar Mahapatra, Pammi Lal, Umesh Verma, Gopal Madhukar Chaturvedi, Vishwanath Khanna, Baldatt Pandey, Awadhesh Mishra, Purnima Tiwari, S N Saxena, Mohammad Salim, B Q P Kamboj, Pushpalata Sharma, Seema Javed, N Khanna, Yogendra Nath Yogi, Jameel Akhtar, N N Rai, Indu Joshi, Mridula Sai, Shivendra Singh, Ranjit Chaturvedi, Sukhdev Shrotriya, doctor Kusum Das, Kamta Prasad, Hriday Gupta, Bhairunath Shukla, Sharad Pandey, Bharat Bhushan, Jagdish Gupt, Radheshwar Agarwal, Rekha Kakkar, R S Sakar, Sadhana Lal, Umesh Saxena, Vinod Singh, Zeba Hasan, जो गोगी, सरोज पाल आदि रहे। प्रमुख संगीत एवं नृत्य विभूतियों के बारे में देखा जाए तो प्रदेश में संगीत व नृत्य विभूतियों में बिस्मिल्लाह खां, बेगम अख्तर, विष्णु नारायण भातखंडे, हरिप्रसाद चौरसिया, गिरजा देवी, लच्छू महाराज, भम्मू महाराज, गुदई महाराज, सितारा देवी, रविशंकर, किशन महाराज, सविता देवी, पागलदास, बिरजू महाराज, कंडे महाराज, कुमकुमधर, सिद्धेश्वर देवी, अलखनंदा, छन्नूलाल मिश्र, उर्मिला शर्मा, मुमताज खान। फिर आती हैं आपकी उदय शंकर, गोपी कृष्ण, राजन साजन, रसूलन बाई आदि उल्लेखनीय रही। प्रमुख संगीतकार एवं नाट्यकर्मी में आती हैं आपकी नेमी चंद्र जैन, राधेश्वर दीक्षित, रतन थियम, सोमेश रोमेश मेहता, शिवचरण लाल, सुरेंद्र शर्मा, सुरेंद्र कौशिक, सुरेंद्र माथुर, विश्वनाथ मिश्र, स्वामी श्री राम शर्मा, गुलाब बाई, के बी चंद्रा, विनोद रस्तोगी, ललित मोहन तिवारी, सूर्य मोहन कुलश्रेष्ठ, विजय दीक्षित, बंसी कौल, डॉक्टर मनु भाकर, मनु भानुशंकर मेहता, डॉक्टर पुरुद छीद आते हैं। फिर आते हैं डॉक्टर सुरेंद्र अवस्थी, मास्टर फिदा हुसैन नरसिंह, ज्ञानदेव अग्निहोत्री, हरिकृष्ण अरोड़ा, हीरालाल यादव, कृष्णा मिश्रा, कृष्ण नारायण पलक्कड़, मोहन उप्रेती और मुकेश सान्याल, नादरा जहीर बाबर आदि आते हैं। अब आते हैं प्रमुख खिलाड़ी कि उत्तर प्रदेश में प्राय मूलभूत खेल संरचनाओं का अभाव पाया जाता है, लेकिन प्रतिभावान खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में प्रदेश तथा देश का नाम रोशन किया, जिसमें प्रदेश के खेल व्यक्तित्व में सबसे पहले बात करते हैं हॉकी के बारे में। हॉकी के संदर्भ में बात की जाए तो पहला नाम तो आपका आता है मेजर ध्यानचंद, जो कि प्रयागराज के रहे हैं। के डी सिंह बाराबंकी, श्याम बाबू गुप्ता, मोहम्मद शाहिद, सैयद अली, अशोक कुमार, ललित उपाध्याय, दानिश मुजतबा, हमजा मुजतबा, सुनील दया सुनील यादव, तुषार खांडेकर, पुष्पा श्रीवास्तव, मोहम्मद अमीर, ऋतुषा आर्या आदि रहे हैं। क्रिकेट के बारे में कि मनोज प्रभाकर, चेतन चौहान, नरेंद्र हिरवानी, रमन लांबा, निखिल चोपड़ा, सुरेश रैना, मोहम्मद कैफी, ज्ञानेंद्र पांडे, दीप्ति शर्मा, प्रवीण कुमार, रुद्र प्रताप सिंह, पीयूष चावला, आशीष बिंस्टन जैदी, अली मुर्तजा, कुलदीप यादव, ज्योति यादव, मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार, सुदीप त्यागी, हेमलता काला आदि आती हैं। बैडमिंटन के बारे में जो कि सैयद मोदी गोरखपुर, अमिता मोदी, अभिनव श्याम गुप्त प्रयागराज, एम एल मल्होत्रा, मीना शाह, दमयंती तांबे, सुरेश गोयल, मयूरी बरखा चौहान और शकील अहमद, नेहा वर्मा, गौरव खन्ना, कमर अहमद, अनुराग शर्मा आदि आते हैं। वॉलीबॉल के संदर्भ में आते हैं मोहम्मद इलियास, रणवीर सिंह आदि। नौकायन में आते हैं राजेंद्र सिंह, मोहजर ए के सिंह, कैप्टन एस शेखर, कुदरत अली, मुनसैदी खातून, राजेश कुमार, लोकेश कुमार आदि हैं। कुश्ती के बारे में जिसमें आते हैं पन्नेलाल, अलका तोमर, रजनी, अंशु तोमर, राजीव तोमर, प्रियंका सिंह, तो सुनील राणा, बबीता गुर्जर, नरसिंह यादव, दिव्या काकरान, अनुज चौधरी, सुनील कुमार, श्याम नारायण सिंह, हरेंद्र सिंह, मेवालाल यादव आदि आते हैं। निशानेबाजी के बारे में बात की जाए तो इसमें आते हैं मसूद बलीम, अनुराग सिंह, इमरान हसन खान आदि आते हैं। जिम्नास्टिक में आते हैं डॉक्टर यू के मिश्र, मैनेजर के नेतृत्व में प्रयागराज के नेशनल स्पोर्ट्स एकेडमी में स्थित जिम्नास्टिक केंद्र राष्ट्रीय स्तर के केंद्र के रूप में उभरा है और यहाँ के खिलाड़ियों में आते हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनेक पदक जीते हुए हैं, जिनमें प्रमुख खिलाड़ी आते हैं आशीष कुमार, मयंक श्रीवास्तव, रोहित जायसवाल, आलोक रंजन, विवेक मिश्र, विकास मिश्र, आदित्य राणा, इकरार हसन, दीपेश साहू, उत्कर्ष शुक्ल, अंकित त्रिवेदी, सौरभ शर्मा, सिद्धार्थ शर्मा, अनन्या तिवारी, ख्याति शुक्ला, अनीता प्रजापति आदि आते हैं। मुक्केबाजी में आते हैं अखिल कुमार, मोहम्मद अली कमर, मनोज कुमार, धर्मवीर सिंह, मीना रानी, दिव्यांश जायसवाल, विक्रम वार्ने, अतुल सिद्धार्थ, अभिषेक कुमार, ब्रजेश मीना, इमरान खान आदि आते हैं। ताइक्वांडो में आती हैं सृष्टि सिंह, सुधा सिंह, अब्दुल मोमिन, श्रेया सिंह, श्रद्धा दीक्षित, वरुण ठाकुर, योगेश चंद्र, अंकित और राजेश मौर्य, गुलशन राय आदि आते हैं। जूडो में आते हैं गरिमा चौधरी, शिवानी किरण, उमेश चंद्र, अल्फ अफसर आलम आदि। बास्केटबॉल में आती हैं दीप्ति चौधरी, तोशिन, विपिन खत्री, गार्डन मैसेज, अभिषेक मिश्रा आती हैं। स्क्वेश में आती हैं कुशल सिंह, हर्षित सिंह, विक्रम प्रसाद सिंह, शेखर कौशिक, शशांक यादव, विजय शंकर दुबे, मोहित सिंह, रजनीश श्रीवास्तव आदि आते हैं। कबड्डी में संजीव कुमार, जसमेर सिंह आदि हैं। हैमर थ्रोअर में आती हैं रविंद्र लाल पांडे, चंद्रोदय नारायण सिंह, हरविंदर सिंह डागर, कृष्ण कुमार पटेल, प्रमोद तिवारी और लईक आदि आते हैं। धावक में आती हैं सुमन देवी, सुकन्या मल्ल, सुकन्या मिश्रा, शास्त्री देवी, सुधा सिंह, कविता पटेल, इंद्रजीत पटेल, अरविंद यादव, अंकुर धामा, इनिशा देवी, सुनीता पाल और सुरेश कुमार आदि आते हैं। अन्य खेला में आती हैं संजय थापर स्काई ड्राइविंग में, गोपिका कपूर टेनिस में, ऋतुल चटर्जी जी जो है वह तीरंदाजी में, यूपीपी में कार्यरत सोनिया चानू भारत के लिए, एस एन यादव, हिमांशु तिवारी तैराकी, पवन कुमार शर्मा टेबल टेनिस, रोहित कुमार, सुमन देवी, अन्नू रानी व मनोज कुमार भाला फेंक में, राहुल बजाज गोल्फ में, सुशील त्रिपाठी, कृष्णानंद और Amarnath Pandey discus thrower, Rajnarayan power lifter, Vivek Shukla जो आते हैं वह शतरंज में, अरुणिमा सिन्हा जो रही हैं वह पर्वतारोहण में कुशल रही हैं। तो ये प्रमुख आपके आते हैं। अब और भी जैसे आते हैं ख्याति लब्ध कुछ वैज्ञानिक के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश से जुड़े वैज्ञानिक व्यक्तित्व में निम्न है, जैसे कि आपके डॉक्टर लाल जी से हैं जो कि जौनपुर के हैं, जो भारत में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के जनक के रूप में ख्याति लब्ध रहे हैं। डॉक्टर प्रेमचंद्र पांडे जो कि आजमगढ़ के हैं, जो राष्ट्रीय अटलांटिक एवं समुद्री अनुसंधान केंद्र के संस्थापक निर्देशक और प्रसिद्ध रहे हैं। हरीश चंद्र मल्होत्रा कानपुर में सैद्धांतिक भौतिकी के सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक थे। ऋतु कारीगल लखनऊ में जो कि इसरो की रॉकेट वुमन के रूप में प्रसिद्ध महिला अंतरिक्ष विज्ञानी रही हैं, तो इनके अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से ये प्रमुख व्यक्तित्व रहे हैं, जिसमें प्रमुख क्षेत्रों के बारे में जो जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं उनको डिटेल में पढ़ा, और जो जिस खेल से संबंधित है तो उनके बारे में एक एक करके एक ओवरव्यू दिखा।
अब इनके प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं, तो जो भी आपके जिस तरीके से रह गया होगा तो वो आपका कवर अप हो जाएगा। जैसे कि अमीर खुसरो के विकास में अग्रगामी भूमिका किसने निभाई हुई थी, तो वो आपकी खड़ी बोली ने निभाई थी, तो ऑप्शन सी होगा। निम्न में से कौन से सुमेलित नहीं है, इनके संदर्भ में बात की जाए तो आपको जोश मलिहाबादी और फिर आता है फिराक प्रयागराज, जिगर मुरादाबाद, चक्रवस्त जो है लखनऊ। तो इसके अंतर्गत बताना है कौन सुमेलित नहीं है, तो आपका ऑप्शन बी जो है वह सुमेलित नहीं है कि फिराक जो है वह प्रयागराज से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट आता है कि अमीर खुसरो का गंज जो जन्म है वो कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म जो हुआ था कासगंज में। अब निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। अमीर खुसरो, अलाउद्दीन खिलजी, बाणभट्ट, हर्षवर्धन, हरिसेन चंद्रगुप्त प्रथम, कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो हरिसेन जो है वह चंद्रगुप्त से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कि निम्न खिलाड़ियों और उनके खेल से संबंधित कौन नहीं है इनके बारे में बताना है, जिसमें आपके तीन तो सही है बट एक गलत है। पहले दिए गए हैं K D Singh Babu hockey, Syed Modi cricket, Abhinav Shyam Gupta badminton और नरसिंह यादव कुश्ती। तो इसके अंतर्गत बताना है, तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका ऑप्शन बी आएगा कि सैयद मोदी क्रिकेट, तो ऑप्शन बी आएगा। नेक्स्ट आता है कि निम्न युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है, तो इनके संदर्भ में आपको बताना है। तो इनके संदर्भ में आपका आता है जैसे कि टोडरमल सीतापुर से संबंधित है, अबुल फजल आगरा से संबंधित है, जियाउद्दीन बर्नी जो है बुलंदशहर से संबंधित है, लेकिन बीरबल जो है वह कन्नौज से संबंधित है, ये आपका नहीं होगा, तो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट आता है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो गौतम बुद्ध का जन्म जो हुआ था वह लुम्बिनी में हुआ था, तो ऑप्शन डी होगा। उर्दू शायर में फिराक गोरखपुरी के नाम से प्रसिद्ध है, तो फिराक गोरखपुरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है, तो इसके अंतर्गत जो आता है वे आते हैं रघुपति सहाय, जो कि इससे संबंधित है, ऑप्शन डी होगा। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है इनके अंतर्गत बताना है, तो इसमें पहले ही तो आते हैं आपके चंद्रवरदाई पृथ्वीराज रासो, अब्दुल रहमान जो है हमीर रासो, फिर सी नंबर पर आते हैं आपके नरपति सानाह बीसल देव रासो और जगनिक आल्हाखंड। तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में से आपको बताना है। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो आपका बी वाला ऑप्शन नहीं होगा कि अब्दुल रहमान जो है वह हमीर रासो से संबंधित नहीं है, बल्कि ये तीनों जो हैं वह एक दूसरे से संबंधित है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सिंहासन बत्तीसी के रचनाकार कौन रहे हैं, तो सिंहासन बत्तीसी के रचनाकार जो रहे हैं वह लल्लू यादव हैं, लल्लू लाल हैं, तो ऑप्शन बी होगा। किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है, तो हिंदी खड़ी बोली का जो जनक है वह अमीर खुसरो को माना जाता है, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट आता है कि निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। सही सुमेलित नहीं है कि इनके संदर्भ में बात की जाए तो इसमें ऑप्शन ए जो है अमीर खुसरो पटियाली कासगंज से, मिर्जा गालिब आगरा से, जोश मलिहाबाद से, जिगर जो है वह गोरखपुर से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आता है सुमेलित करना है, जिसमें एक और दो को अंतर्गत जैसे जैनेन्द्र कुमार, जयशंकर प्रसाद, प्रताप नारायण में जय प्रकाश, जयशंकर प्रसाद इसके अंतर्गत आता है।
तो इनमें कौन सा सुमेलित नहीं, मतलब एक दूसरे से सुमेलित है। तो इसमें जैसे आपके जैनेन्द्र कुमार जो हैं वह आपके सुनीता से संबंधित हैं। फिर आते हैं आपके जय शंकर प्रसाद जो हैं वह ध्रुव स्वामिनी से। फिर इसके बाद आते हैं प्रताप नारायण मिश्र जो हटी हमीर से और जय शंकर प्रसाद जो है वह कंकाल से संबंधित है। तो इसके संदर्भ में ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट आता है कि निम्न में युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो इसमें आता है ऑप्शन डी, क्योंकि इसमें राम प्रसाद बिस्मिल जो है वह प्रयागराज से संबंधित नहीं है, बल्कि आपके अमीर खुसरो पटियाली कासगंज से संबंधित है, मिर्जा गालिब आगरा से संबंधित है, जोश हैं जो मलिहाबाद से संबंधित है। तो ये तीनों जो हैं वह एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन जो आपका ऑप्शन डी है वह सही नहीं है। किस कारागार में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? तो इनके संदर्भ में बात की जाए तो ये आते हैं आपके गोरखपुरी, गोरखपुर, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई हुई थी? तो अंतिम वर्षा ऋतु बुद्ध के द्वारा कुशीनगर में बिताई गई थी। राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म कहाँ हुआ था? तो राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जो जन्म था वह झांसी में हुआ था, तो ऑप्शन सी होगा। हरिवंश राय बच्चन अपने किस काव्य संग्रह के लिए प्रसिद्ध हैं? तो हरिवंश राय बच्चन जो है वह मधुशाला के लिए प्रसिद्ध है, तो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आता है कि प्रसिद्ध कहानीकार उपन्यासकार धनपत राय को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो ये इसमें जो बात की जाए तो इसमें आते हैं आपके मुंशी प्रेमचंद्र, जो ऑप्शन सी होगा। सूफी कवि अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? तो सूफी कवि अमीर खुसरो का जो जन्म है वह आपका हुआ था कासगंज में, तो ऑप्शन सी होगा। निम्न में से किस संत को वाल्मीकि का अवतार माना जाता है? तो वाल्मीकि का अवतार जो है वह आपका गोस्वामी तुलसीदास जी को माना जाता है, तो ऑप्शन ए होगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये प्रश्नों की श्रृंखला के साथ साथ आपका चैप्टर भी फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में आपका जो नेक्स्ट चैप्टर होगा वो आएगा अध्याय नंबर बारह, जिसमें आपका उत्तर प्रदेश के शिक्षा, साहित्य और पत्र पत्रिकाओं के बारे में कवर किया जाएगा। तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन करें, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी। साथ ही साथ हमारे द्वारा जो भी कोर्सेज कंप्लीट कराए जाते हैं उन सभी की पीडीएफ आपको अवेलेबल होगी। धन्यवाद।